हाई दोस्तों नमस्कार आप सभी का यूटूब चैनल एजूकेशन गुरुजी पर बहुत बहुत स्वागते हैं दोस्तों आज हम रीट मनोविज्ञान का ओनलाइन मोग टेस्ट पेपर शुरू करेंगे उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्रेब नहीं अपना मुल्यांकन कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहला सवाल है निमन में से कौन सा खतन विकास के बारे में सित्य नहीं है ए विकास अंते किरिया का फल है दो विकास एं व्यक्तिगत सरकला का अनुगामी है तीन विकास एक व्यक्तिगत पर किरिया है च चार विकास विशिष्ट से सामाज्य की होर होता है अगला सवाले निमन में से कोन प्याजे के अनुसार बोदिक विकास का निरदारक तत्वे नहीं है ए सामाजिक संचरण दो अनुभव तीन संधूली करण चार इन में से कोई नहीं मैं बता दूँ यह जो पेपर है वो परगंड्य परकासन का है उनके दोवारा प्रोवाइड करवाया गया है जो सारे कोपिराइट दिकारे हैं वो उनके ही है अगला सवाल है बालकों की सोच अमुर्त अताकिया पेक्षा मुर्त अनभों एंव पर्चों से होती है यह अवस्त नाम है एक अभीभावक एंव अज्यापक का दो समाजिक एंव संस्कृतिक कारकों का तीन वन्सकरम एंव वातावरण का चार उप्यूक्त में से कोई नहीं अगला सवाल है समझ्चा के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोसों कमियों एंव रिक्तियों के परत परतिबाशाली बालगों की दो समाज्य बालगों की तीन सरजन्सिल बालगों की चार इनमें से कोई नहीं अगला सवाल है दूस्तों विशेष आपसक्ता वाले बच्चों को पढ़ने के लिए निमनलीकित में से कौन सी व्यूरजनाधिक उप्यूग्त है एक अधिकतम अगला सवाले दोस्तों, एक कोलेज जाने वाले लड़की ने फर्स पर कोट फेंगने की आदत डाल ली है, लड़की की मान ने उससे कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खुंटी पर टांगो, लड़की अगली बार घर में परविश करती है, कोट को हाथ पर रखकर अलमारी परशित किया गया, जाएगा एक परसंसा एंग दो सरोपन, दो परतिद्वन्दिता, तीन पुरुषकार एंग दंड, चार परिणाम का ग्यान, इसके कूट हैं एक एक और दो, दो, एक दो और तीन, तीन केवल दो, चार ये सबी, अगला सवाल है दोस्तों, जिस परकिरिय हमें व्यक्ति दूसरों के व्यववार को देख कर सीखता है, नेकी परतिक्स अनबहु के, इसको कहा जाता है, एक सामाजिक अदिगम, दो, अनुबंदन, तीन, प्रायोगी कदिगम, चार, आकस्मी कदिगम, अगला सवाल है, अधिगम निर्यो ओ गिज्ट्या का लक्षन ह है, एक भागने की परवड़ती होना, दो, एशांत, उर्जावान एं विद्वन्सक होना, तीन, एवदान, सबंदी, भादाया, विकार, चार, अभी प्रेड़ना का अभाव, अगला सवाल है, अधिगम को परभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, एक संचार के सादन, दो, सम्व्यसक समू है, तीन, अध्यापग, चार, परिपक्वता एं आयू, अगला सवाल है, एक किरगेट खिलाडी, अपनी गेंदबाजी के कोसल को विक्षित कर लेता है, पर ये उसके बल्लेबाजी के कोसल को परभावित नहीं करता, इसे कहते हैं, एक, विदेयात्मक परशिक्षन अंत्रण, दो, निसेदात्मक परशिक्षन अंत्रण, तीन, सुन्य परशिक्षन अंत्रण, चार उप्युक्त में से कोई नहीं, अगला सवाल है दोस्तों, निमन में से कोन सा खतन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्ति को उत्तम रूप से परदशित करता है, ए प्राईड पियाजने विकास क्य विएंड अवस्ता हैं वातावन से निर्दारीत होती है। 2. का एक ही सेस्व अवस्ता गेन बवी अधिक परवावित करते हैं बाके अवस्ताओं के सिमित परवा होते हैं 3. विबिन अवस्ताओं को समझाने के लिए संग्यानात्मक बद्राओं के बारे में कहा 4. उप्युक्त में से कोई नहीं अगला सवाल है गिल्फोर्ड ने अभी सारी चिंतनपद का परियोग किसके समान अर्थ में किया 1. बुद्धी 2. सरजनात्मक ता 3. बुद्धी अवस्ताओं सरजनात्मक ता 4. इन में से कोई नहीं अगला सवाल है निमन में से कौन सा रूची के बारे में सक्तिया नहीं है 1. रूचियां जनमजात और अर्जित दोनों होती है 2. रूचियां समय के अनुसार बदलती रहती है 3. रूचियां योग्यताओं यह अभी शमताओं से समंद्ध नहीं होती है 4. रूचियां व्यववार में आकर्षन और विकर्षन के पढ़ती भी में नहीं है अगले सवाले दोस्तों अभी वड़ती है एक भावात्मक परवर्ती जो अनभव के दोरा संगटित होकर किसी मनोवेग्यानिक वस्तु के पढ़ती पसंदगी या नापसंदगी के रूप में पढ़ती के रिया करती है दो एक ऐसी विषयस्ता जो व्यक्ति की योगिता का परिच्छ है जिसे किसी परदर्च शेतर में विशिष्ट परसेक्षन ग्यान अतवा कोसल से शिखा जाता है तीन व्यक्ति की बीजबूत समता जो की विशिष्ट परका की होती है चार उप्युक्त में से कोई नहीं अगला स्वाल जिन इच्छाओं की पूर्ती नहीं होती उनका बंडार ग्रे निमन में से कौन सा है एक इदम, दो एहम, तीन परम एहम, चार इदम एहम अगला स्वाल है, रक्षा तंतर बहुत शायता करता है, एक हिंसा से निपटने में, दो दवाव से निपटने में, तीन ठकान से निपटने में, चार अजनबियों से निपटने में अगला सवाल है, सारीरिक निर्योग्याता वाले व्यक्ति के लिए निमन में से कौन सी युक्ती रक्षा तंतर में सबसे संतोज जनक होगी एक तादात्मी करण, दो व्यूवे की करण, तीन अतिकलबना, चार इन में से कोई नहीं अगला सवाल है, बालक परसंग बोध परिक्षन तीन वर्स से दस वर्स की आयो के बालकों के लिए बनाया गया है इस परिक्षन में कार्ड में परतिस्तापित किये गए हैं एक सजी वस्तों के इस्तान पर निर्जी वस्तों को दो लोगों के इस्तान पर जानवरों को तीन पूर्सों के इस्तान पर माईदाओं को चार व्यसक के इस्तान पर बालकों को अगला सवाल है सरजन सीलता के पोशन के लिए अज्यापक को निमन में से किस विद्धी की साहिता देनी चाहिए एक ब्रेंड इस्मार्टिंग विचारवेस दो व्याख्यान विद्धी तीन दर्शिय सर्व्य सामगरी चार ये सभी अगला सवाले निमन में से कौन सा कछन सही नहीं है एक अवशक्ता वंचना की सारीरी का वस्ता नहीं है दो अंतरनोद अवशक्ता का मनोवेग्यानिक परिणाम है तीन अवशक्ता एम अंतरनोद समान नहीं है बल्कि समांतर है चार मूल फरवर्तियां आंतरिक जेविक बल है अगला सवाले शिक्षा का अधिगार दिनियम 2009 में एक अज्यापक के लिए नियूंतम कारिये घंटे परति सब्ता निर्दारित किये गए हैं एक 40 घंटे, दो 45 घंटे, तीन 50 घंटे, चार 55 घंटे अगले सवाले शिक्षा का अधिकारे दिनियम 2009 में एक अज्यापक को निमन में से किस दायत्वे को पूरा करना होगा एक विद्धालिय में निमित रूप से समय पर उपस्तित होना होगा दो पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा 3. संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्दारित समय पर पूरा करना होगा 4. उप्यूगते सभी अगला सवाल है राश्टी पाठ्यक्रम रूपरेगा 2005 में शान्ति शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कुछ क्रियाओं की अनुसंसा की गई पाठ्यक्रम रूपरेगा में निम्र में से किसे सुची बद किया गया है 1. महिलाओं के परती आदरेंग जिम्मेदारी का द्रश्टी कोण विक्षित करने के लिए कारेक्रमा युजित किया जाए 2. नितिक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए 3. शांति शिक्षा को एगलक विश्ची के रूप में बढ़ाया जाए 4. शांति शिक्षा को पाठ्यक्रम में समेलित किया जाए अगला सवाल है राष्टिय पाठ्य शरिया की रूपरेगा 2005 में बाचित की गई है 1. ज्यान इस्ताईयवे दिया जाता है 2. सेक्षिक केंदर से विश्यक केंदर होने पर 3. विज्यारति केंदरित से अज्यापक केंदरित की और 4. उप्युक्त में से कोई नहीं अगला सवाल है किर्यात्मक अनुसंदान का उदिश यह 1. नविन ज्यान की खोज 2. सेक्षिक परिस्तितियों में विवभार विज्यान का विकास 3. विद्दाल्य ततक कक्सा की सेक्षिक कारिये पढ़नाली में सुधार दाना 4. उप्युक्त सभी अगला सवाल है राष्टिय पाठ्य से रिया रूपरेगा 4. उप्युक्त सभी तो दोस्तों इसकी अंसर किये वो अब आपको बता देता हूँ 1 में 4 है 2 में 1 3 में भी 1 है 4 में 3 है और 5 में 3 है 6 में 3 है 7 में 1 है 8 में 4 है 9 में 1 है 10 में 3 है 11 में 4 है 12 में 3 है 13 में 1 है 14 में 3 है 15 में 2 है 16 में 4 है 17 में 1 है 18 में 1 है 19 में 1 है 20 में 2 है 21 में 3 है 22 में 2 है 23 में 1 है 24 में 1 है 25 में 2 है 26 में 4 है 27 में 1 है 28 में 1 है 29 में 3 है 30 में 4 है तो दोस्तों यह अंस्वर की थी आपको और किस का मोडल पेपर चाहिए वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना ये हिन ये भारता